हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं आप सब लोग। My self समृद्धि शर्मा और मैं आज फिर आ चुकी हूँ आप सबके सामने साइंस के टॉपिक्स लेके। और आज मैं आपके सामने साइंस के टॉप MCQs लेके आई हूँ। बाय the way मैं कुछ दिनों से यहाँ पर थी नहीं तो मैं आपके लेक्चर्स नहीं ले, ले पाई, लेकिन अब मैं आ चुकी हूँ वापस। तो लेकिन अब हमारे पास टाइम बहुत कम है, हम सिलेबस नहीं कवर कर पाएंगे, तो मैंने सोचा कि हम MCQ सीरीज़ ही लेके आ जाएं। तो आज हम MCQ में आपके, आप सबके लिए MCQ सीरीज़ लेके आई हूँ, जिसमें मैं साइंस के सारे टॉपिक्स के MCQs जो हैं आपको कवर करवाऊंगी, ताकि आपको आइडिया हो जाए कि कैसे कैसे क्वेश्चंस जो है आपको पेपर में पूछे जा सकते हैं। I hope आपको इनमें से ही कोई ना कोई क्वेश्चन आ जाए। और मैं आपके लिए आज जो है Metal and Non Metals के ऊपर टॉप MCQs लेके आई हूँ। तो चलिए आज का हमारा जो टॉपिक है वो स्टार्ट करते हैं, आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सो, हमारा पहला MCQ है कि select the correct one, select the correct one. So पहला है इसमें कि metals conduct electricity but not heat. पहला ये बोलता है कि मेटल जो होते हैं इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं बट हीट नहीं करते हैं, तो ये तो बिल्कुल गलत है, ये बिल्कुल गलत है। दूसरा है हमारा metals have shiny surface, और तीसरा है mat-, all metals are generally coloured, और चौथा है metals generally have low melting point. So इनमें हमें जो है सही जो है सेकंड वाला लग रहा है, क्योंकि जो हमारा ये थर्ड वाला बोलता है, थर्ड वाला बोलता है कि मेटल्स जो है जनरली कलर्ड होते हैं, यहाँ तक कि कुछ जो है कलर्ड नहीं भी होते हैं, और जो मेटल्स होते हैं उनका लो मेल्टिंग पॉइंट होता है, यहाँ तक कि मेटल्स का जो है जनरली हाई मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट होता है। और जी सेकंड वाला ये हमें बिल्कुल सही लग रहा है कि मेटल्स का जो है शाइनी सरफेस होता है, it means metals जो है लस्चरस होते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारा highly reactive metals react with water molecules to give. जो हमारे हाईली रिएक्टिव मेटल्स होते हैं वो वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ जब रिएक्ट करते हैं तो क्या मिलता है। पहला ऑप्शन है हमारा मेटल ऑक्साइड, दूसरा ऑप्शन है मेटल हाइड्राइड, और तीसरा ऑप्शन है हमारा मेटल हाइड्रोक्साइड, और फिर चौथा है ऑल ऑफ these. अब इनमें से हमें क्या मिलता है, तो पहले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, ध्यान से। मेटल हाईली रिएक्टिव मेटल्स, लेकिन इसमें जनरली मेटल्स नहीं, हाईली रिएक्टिव मेटल्स जो हैं जब वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ रिएक्ट करते हैं तो क्या बनाते हैं। जब highly reactive metals water molecules के साथ रिएक्ट करते हैं तो वो मेटल हाइड्रोक्साइड बनाते हैं, OH मेटल हाइड्रोक्साइड बनाते हैं। लेकिन मेटल हाइड्रोक्साइड बनाते हैं, मेटल ऑक्साइड भी बनाते हैं। और मेटल ऑक्साइड कब बनाते हैं? मेटल ऑक्साइड तब बनाते हैं जब लीस्ट रिएक्टिव मेटल हो। लीस्ट रिएक्टिव मेटल जब रिएक्ट करे वाटर मॉलिक्यूल के साथ तब मेटल ऑक्साइड बनते हैं। और मेटल हाइड्राइड जो हैं, जब मेटल्स जनरली हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करते हैं तो मेटल हाइड्राइड बनाते हैं। ठीक है, इसमें कोई कंफ्यूजन, सब क्लियर। ओके, तो चलिए आगे चलते हैं। अगला MCQ है हमारा the formula of water gas. Water gas का फॉर्मूला, वाटर का फॉर्मूला तो सबको पता है, एच टू ओ होता है, एच टू ओ। लेकिन वाटर गैस का क्या फॉर्मूला होता है? वाटर का गैस जो होती है ना, वाटर गैस हमारी कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन, हाइड्रोजन से बनती है, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन से। तो इसी से हमें पता लग गया कि इसका फॉर्मूला, इसका जो फॉर्मूला होगा C O plus H two, C O carbon monoxide और एच टू जो हो जाएगा हमारा हाइड्रोजन हो जाएगा। सी ओ टू एच टू नहीं, C O plus N two भी नहीं और C O two plus N two भी नहीं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आगे वाला है हमारा जनरली नॉन मेटालिक ऑक्साइड्स जो होते हैं, नॉन मेटालिक ऑक्साइड्स मतलब जब non-metals ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं तो वो नॉन मेटालिक ऑक्साइड्स देते हैं, नॉन मेटालिक ऑक्साइड्स, और वो एसिडिक होते हैं नेचर में। जो मेटालिक ऑक्साइड्स होते हैं वो बेसिक होते हैं और नॉन मेटालिक ऑक्साइड्स जो होते हैं एसिडिक होते हैं नेचर में। लेकिन कार्बन मोनोऑक्साइड एक एक्सेप्शन है और कार्बन मोनोऑक्साइड का, कार्बन मोनोऑक्साइड के ऑक्साइड्स का क्या नेचर होता है, इसमें ये पूछा गया है। तो पहला ऑप्शन है बेसिक इन नेचर, बेसिक होते हैं नेचर में। एम्फोटेरिक इन नेचर, एम्फोटेरिक मतलब which shows both basic as well as acidic nature, और न्यूट्रल होते हैं या फिर ये एग्जिस्ट ही नहीं करता है, न्यूट्रल होते हैं या फिर ये कार्बन मोनोऑक्साइड जो होता है एग्जिस्ट ही नहीं करता है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड हमारा बेसिक भी नहीं होता है नेचर में, ठीक है, एम्फोटेरिक भी नहीं होता है नेचर में, ठीक है, और एग्जिस्ट तो करता है। तो इसमें कौन सा सही है? न्यूट्रल इन स्टेट। जो कार्बन मोनोऑक्साइड है ये न्यूट्रल होता है स्टेट में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। ये एक एक्सेप्शंस जो होती है ना, chemistry is full of exceptions, और जितनी ज़्यादा एक्सेप्शंस आप केमिस्ट्री की पढ़ लो ना, उतनी ज़्यादा केमिस्ट्री आपको आएगी। ठीक है, तो केमिस्ट्री में ज़्यादा एक्सेप्शंस पे जो है फोकस करना होता है। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारा select the correct one for 22 carat gold jewellery. जो हम गोल्ड यूज़ करते हैं ज्वेलरीज में, रिंग्स में या फिर नेकलेसेस में, जिसमें भी हम ज्वेलरी यूज़ करते हैं, तो ज्वेलरी में गोल्ड यूज़ करते हैं, वो 24 कैरेट गोल्ड नहीं होता है, 22 कैरेट गोल्ड होता है। लेकिन 22 कैरेट गोल्ड होता है उसके अलोंग कुछ और भी होता है, कुछ और भी होता है। 24 कैरेट गोल्ड तो हम ज्वेलरी के लिए यूज़ कर ही नहीं सकते हैं क्योंकि 24 कैरेट गोल्ड जो होता है बहुत सॉफ्ट होता है, ठीक है। तो 22 कैरेट गोल्ड में अब बोलता है क्या क्या होता है। It contains 22% gold और 78% इम्प्योरिटीज़, या फिर सेकंड ऑप्शन हमारा ये बताता है कि 78% गोल्ड या फिर 22% इम्प्योरिटीज़, और थर्ड ऑप्शन हमारा ये बताता है it contains 22 parts of gold and 2 parts of either silver और कॉपर। तो इसमें जो है, जो हमारा 22 कैरेट गोल्ड होता है ना, उसमें 22 पार्ट्स जो होते हैं गोल्ड के होते हैं और 2 पार्ट्स जो होते हैं सिल्वर या फिर कॉपर के होते हैं। सिल्वर और कॉपर का अलॉय बना के, अलॉय नहीं मतलब या फिर सिल्वर ऐड करते हैं या फिर कॉपर अलॉय करते हैं, ये मिक्स करते हैं, तो इससे जो हमारा 22 कैरेट गोल्ड बन जाता है, ठीक है, जो हम ज्वेलरी में यूज़ करते हैं। ओके, तो हमारा है अगला, which one of the following element that do not undergo corrosion. कौन सा ऐसा एलिमेंट है जो कोरोजन नहीं करता? तो इसमें सिंपल सी बात है, जो ज़्यादा रिएक्टिव होंगे वो ज़्यादा कोरोजन करेंगे, ठीक है, और जो कम रिएक्टिव होंगे वो नहीं करेंगे। तो इसमें देखते हैं हम, गोल्ड, गोल्ड भी लीस्ट रिएक्टिव है, सिल्वर भी लीस्ट रिएक्टिव है और कॉपर भी लीस्ट रिएक्टिव है। क्यों? क्योंकि कॉपर भी तो हाइड्रोजन के नीचे ही आता है। ज़रा ये अपनी रिएक्टिविटी सीरीज लर्न करो, कॉपर भी तो हाइड्रोजन के नीचे ही आता है। तो या फिर ऑल ऑफ these, इनमें से क्या है? ऐसे जो क्वेश्चंस होते हैं वो ट्रिकी क्वेश्चंस होते हैं, क्यों? इनमें अ, कई बच्चों को <clears throat> दो ऑप्शंस में बहुत कंफ्यूजन रह रही होगी, गोल्ड और सिल्वर में। गोल्ड और सिल्वर में कंफ्यूजन होगी कि या तो इसका गोल्ड होगा और या तो सिल्वर होगा। आपके जो MCQs टाइप क्वेश्चंस होते हैं ना, उसमें दो ऑप्शंस तो होते हैं कि जिनका होता है कि हाँ ये नहीं नहीं है, लेकिन दो ऑप्शंस ऐसे होते हैं ना जिनमें हम मतलब कंफ्यूज हो जाते हैं, ये भी लगता है पहला, ये भी लगेगा जैसे ये भी लग रहा है और ये भी लग रहा है, ऐसे होते हैं कि यार ये भी है या वो भी है, इनमें बहुत कंफ्यूजन होती है। जैसे इस टाइप का ये क्वेश्चन है, इसमें गोल्ड भी लग रहा है और सिल्वर भी लग रहा है, लेकिन ये कन्फ्यूज़न मैं आज आपकी क्लियर करती हूँ। गोल्ड की कोरोजन नहीं होती है, हमारा जो गोल्ड है उसकी कोरोजन नहीं होती है, लेकिन जो हमारा सिल्वर है उसकी भी कोरोजन होती है। सिल्वर नाइट्रेट बनता है जब कोरोजन होती है, नाइट्रोजन के साथ इसकी कोरोजन होती है। ओके, और कॉपर की तो होती ही होती है कोरोजन, ऑक्साइड, कॉपर ऑक्साइड बनता है, तो इसमें ना ऑल ऑफ these आएगा, ना कॉपर आएगा, ना सिल्वर आएगा, इसका ऑप्शन होगा गोल्ड, ऑप्शन 1। ठीक है, तो अब आगे चलते हैं। आगे है हमारा aqua regia is a mixture of, ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक्वा रीजिया, एक्वा रीजिया जो होता है इसे हम रॉयल वाटर भी कहते हैं और ये हाईली कोरोजिव होता है। रॉयल वाटर ठीक है। और ये किस काम में आता है? एक्वा रीजिया जो होता है ये metals को डिज़ोल्व करने के काम आता है। ये यहाँ तक कि गोल्ड और प्लेटिनम को भी डिज़ोल्व कर देता है, ठीक है। ले और अब बताना है कि एक्वा रीजिया किस किस का मिक्सचर होता है। कंसंट्रेटेड, पहला ऑप्शन है हमारा concentrated hydrochloric acid and concentrated H two S O four sulphuric acid. Second option है concentrated hydrochloric acid and concentrated H N O two, ठीक है। थर्ड ऑप्शन है हमारा concentrated H C L hydrochloric acid and concentrated H N O three nitric acid. And fourth option is that concentrated concentrated hydrochloric acid and C H three C W H acetic acid. तो इनमें से कंसंट्रेटेड H two S O four भी नहीं है, ये भी गलत, सेकंड वाला भी गलत और थर्ड वाला सही है। जो एक्वा रीजिया है ये एक मिक्सचर है किस किस का, कंसंट्रेटेड हाइड्रोक्लोरिक एसिड और कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड का, लेकिन दोनों कॉन्सेंट्रेटेड होने चाहिए। लेकिन इसमें एक और क्वेश्चन बनता है कि इनकी रेशियो क्या है। अगर हमें रेशियो पूछी जाए hydrochloric acid to H N O three, ठीक है, the ratio of hydrochloric acid to H N O three, तब हमारी रेशियो आएगी थ्री रेशियो वन। लेकिन जब हमें पूछी जाए the ratio of hydro ये nitric acid to hydrochloric acid, तब आएगी वन रेशियो थ्री। ओके, ये बात भी आप ध्यान में रखेंगे, ये भी बहुत कंफ्यूजिंग है। हाइड्रोक्लोरिक की एच एन ओ थ्री से रेशियो जो होगी थ्री रेशियो वन होगी, सॉरी थ्री रेशियो वन होगी, और हाइड्रो ये नाइट्रिक एसिड की हाइड्रोक्लोरिक एसिड से रेशियो जो होगी वन रेशियो थ्री होगी। ओके, ये भी हो गया। अब हमारा आगे है rust is a mixture of rust. Rust क्या है? रस्ट है जो आयरन में कोरोजन लगती है उसको हम रस्ट कहते हैं। ये रेडिश ब्राउन कलर की होती है। ये रस्ट होती क्या है? पहला F E O dot X H two, ठीक है। सेकंड है F E O H three ferric hydroxide plus dot X H two, या फिर F E two O three dot X H two, या फिर F E three O four dot X H two O, ठीक है। ये इसमें जो है हमारा है F E two O three, F E two O three dot X H two O, ferric ferric oxide जिसे हम कहते हैं, F E T F E two O three. ये जो है हमारा रस्ट का फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है हमारा, आगे है हमारा लाइटेस्ट मेटल। लाइटेस्ट मेटल, तो लाइटेस्ट मेटल जो होता है हमारा लिथियम होता है, ये तो बहुत ईजी सा क्वेश्चन था, लिथियम होता है। बट ऐसे ऐसे क्वेश्चंस भी कभी आ जाते हैं, आप बोलोगे इजी सा क्वेश्चन है, लेकिन Jkssb जो है ना ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चंस नहीं पूछती है, वो बहुत इजी क्वेश्चंस पूछती है, मतलब बेसिक से क्वेश्चंस पूछती है। और मैं ये जो आपको क्वेश्चंस करवा रही हूँ ना सारे बेसिक क्वेश्चंस हैं और ये आपको आने चाहिए, मतलब मेरे आंसर बताने से पहले आपको आना चाहिए कि ये आंसर है। क्यों? क्योंकि आपने ये सब पढ़ा हुआ है, आपने तो एग्ज़ाम की तैयारी की हुई है ना, ये सब आपने पढ़ा हुआ है, तो आपको ये पहले आ जाना चाहिए कि हाँ इसका ये वाला ये वाला, ये मैं आपको प्रैक्टिस करवा रही हूँ कि इसका मतलब ऐसे ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं, ये आपको रिवाइज हो रहा है सब। ओके, तो आगे है हमारा coating on galvanised iron is of, जो गैल्वनाइजेशन प्रोसेस होता है रस्टिंग से बचाने के लिए आयरन को गैल्वनाइजेशन का एक प्रोसेस करते हैं, उस प्रोसेस में हम आयरन के ऊपर किस चीज़ की कोटिंग करते हैं, ये भी बेसिक सा क्वेश्चन है। क्रोमियम, टिन, हाँ टिन, या फिर मरकरी या फिर जिंक की, किसकी करते हैं? इसमें जो है हम जिंक की कोटिंग करते हैं। ये तो नॉर्मल सा क्वेश्चन था, नॉर्मल है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बच्चों को नहीं पता होता है। जिंक की कोटिंग करते हैं। Okay, the non metal which can conduct electricity is, अब मेटल्स जो होते हैं उनमें कंडक्टिविटी की एक प्रॉपर्टी होती है, लेकिन non-metals में कंडक्टिविटी की प्रॉपर्टी नहीं होती है। लेकिन इनमें से कौन सा नॉन मेटल है जिनमें कंडक्टिविटी की प्रॉपर्टी होती है? मैंने कहा था एक्सेप्शंस बहुत इंपॉर्टेंट होती है। इसमें लेड है, आयरन तो मेटल है, नाइट्रोजन है या फिर ग्रेफाइट है। ग्रेफाइट जो है ना, ग्रेफाइट एक ऐसा नॉन मेटल है जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है, हीट और इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। और ये जो ग्रेफाइट है, आप बोलोगे पीरियोडिक टेबल में तो ग्रेफाइट तो है ही नहीं, ग्रेफाइट जो एलोट्रॉपिक फॉर्म है कार्बन की, हमारे कार्बन की एलोट्रॉपिक फॉर्म है ये, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। Calculate the number of valence electron in oxygen atom. Oxygen atom के वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स देख रहे हैं हमने, तो इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन देख लो, इसके एट जो है, इसका एटॉमिक नंबर एट है, तो इसमें फर्स्ट शेल में दो होंगे, तो सेकंड वाली शेल में सिक्स होंगे, तो इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो होते हैं सिक्स होते हैं। ओके, इसका ऑप्शन थर्ड। और आगे है हमारा question, German silver is a composition of. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जर्मन सिल्वर का। ये पीछे हम किसका एग्जाम हो, ईपीएफओ का एग्जाम हुआ था, उसमें शायद ये क्वेश्चन आया हुआ है, शायद ये क्वेश्चन आया हुआ है कि जर्मन सिल्वर की कंपोजिशन क्या है, किसका अलॉय है ये। जर्मन सिल्वर जो है, पहला ऑप्शन है हमारा कॉपर सिक्सटी परसेंट, जिंक ट्वेंटी परसेंट और निकल ट्वेंटी परसेंट। सेकेंड ऑप्शन है aluminium ninety five point five percent, copper three percent और मैंगनीज वन परसेंट और मैग्नीशियम ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट। और फोर्थ ऑप्शन है कॉपर सेवेंटी एट परसेंट और टिन ट्वेंटी टू परसेंट। और इसका है हमारा इसका ए पार्ट है हमारा, इसका ए पार्ट है। इसमें जो होता है जर्मन सिल्वर की कंपोजिशन में सिक्सटी परसेंट कॉपर होता है, ट्वेंटी परसेंट जिंक होता है और ट्वेंटी परसेंट निकल होता है। ये जो हाँ, हमारे अलॉयज़ है ना, अलॉयज़ की कंपोजिशन बहुत इंपॉर्टेंट है। हो सके तो जो इंपॉर्टेंट अलॉयज़ मैंने आपको अपने लेक्चर में बताए हुए हैं, जो मेरा Metal and Non Metal का लेक्चर है, उन लेक्चर्स, उस लेक्चर को देखना आप। उस लेक्चर में जो है अलॉयज़ मैंने पढ़ाए हुए हैं बहुत अच्छे से। जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अलॉयज़ हैं उनके कंपोजिशन हो सके तो आप याद कर लें, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अलॉयज़ की ही ज़्यादातर कंपोजिशन पूछते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारा some metals show both the properties of metals and non metals known as. ऐसे कौन से, सॉरी इधर metals नहीं होना था, इधर एलिमेंट्स होना था, सॉरी सॉरी इधर metals नहीं, इधर एलिमेंट्स होना था। uh, कुछ ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जो, जो हमें metals की भी प्रॉपर्टीज शो करते हैं, non-metals की भी प्रॉपर्टीज शो करते हैं, उनको हम कहते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, ये एक आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए क्योंकि ये बहुत इजी सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलो ऐसे मैं भी बता देती हूँ, इस उन्हें हम कहते हैं मेटलॉइड्स, ओके, उन्हें हम कहते हैं मेटलॉइड्स, ओके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारा alloy. Alloy is an example of, alloy है क्या? जब भी हम अलॉय की डेफिनेशन पढ़ते हैं ना, उसमें ही पहले ये आता है कि अलॉय क्या, किस चीज़ की एग्जाम्पल, इमल्शन है, जेल है, होमोजीनियस मिक्सचर है या फिर कोलाइडल सोल्यूशन है। मतलब अलॉय की डेफिनेशन में ही ये है कि alloy is a homogeneous mixture of two और टू और मोर ये metals और मेटल और नॉन मेटल, ठीक है। तो ये क्या है, अलॉय जो है एक होमोजीनियस मिक्सचर है, ओके। तो आगे क्या है, आगे आंसर्स हैं। तो आज का लेक्चर हमारा यहीं पे ख़त्म होता है। तो I hope आपको ये जो MCQs हैं, ये MCQs आपको आते होंगे, लेकिन मैंने आपको ये सारे MCQs फिर से रिवाइज़ करवा दिए और I hope इन्हीं में से कोई ना कोई क्वेश्चन आपको आ जाए। तो इन MCQs को आप अच्छे से पढ़ें, ठीक है। तो इनकी अगर आपको PDF चाहिए होगी तो ये PDF आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी, जिसका नाम है Jkssb Special। तो आप उसको ज्वाइन करें जाके और उस चैनल पे आपको इसकी PDF available होगी। तो thanks for watching, thank you so much.